हेलो गाइस, होप आप लोग सब ठीक होंगे। सो, मैं एक नया वीडियो सीरीज लेके आया हूँ डेवऑप्स के ऊपर। सो, इस वीडियो में हम लोग आप लोग को एक जर्नी पे लेके जाएंगे, जिस जर्नी में हम लोग दिखाएंगे कि आप कैसे अपना प्रोजेक्ट अपना मैनेज कर सकते हो, प्रोजेक्ट का लाइफ साइकिल में Git कैसे यूज़ होती होती है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और इस वीडियो में आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ट्रस्ट मी। और आप लोग अगर नहीं जानते हो Git के थ्रू कैसे प्रोजेक्ट मैनेज होता है तो I am sure आप लोगों को बहुत सीखने को मिलेगा और एज अ डेवलपर आप बहुत कॉन्फिडेंट फील करोगे ये वीडियो देखने के बाद। ओके, सो इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, क्या क्या करेंगे पहले हम लोग उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। हम लोग ये करेंगे कि हम लोग जो अपना प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट को कैसे काम करते हैं, कैसे प्रोजेक्ट पहले क्रिएट करते हैं, क्रिएट करने के बाद उसको कैसे कमिट करते हो Git Git में। देन प्रोजेक्ट जब आपकी कंप्लीट हो जाती है, कैसे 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 उसको आप अपना लाइव सर लाइव server में कैसे उसको पुश करते हो। जैसे आप इस डायग्राम के देख ही सकते हो, आप अपना लाइव server पे पुश कर सकते हो। और कभी-कभी बहुत सारा आपकी टीम मेंबर्स जो है, जो लोग रिमोटली काम कर रहे हैं या फिर कहीं भी काम कर रहा है, मतलब आपके अलावा भी और भी टीम मेंबर होगा ना आपके टीम में, तो वो लोग के साथ कब एक साथ में कैसे काम कर सकते हो। उस वक्त पे आपको कुछ रेपो का यूज़ करना पड़ता है, जैसे github हो गया, bitbucket हो गया। वैसे आप अपना लोकल लोकल server सेटअप करके भी वहाँ पे भी सारे एक साथ मिलके काम कर सकते हो। लेकिन नॉर्मली github में या फिर bitbucket में सब लोग कंट्रीब्यूट करते हैं ना, तो वो सब कैसे मैनेज होती है। तो ये मेरा लोकल डेवलपमेंट server है। देखो ये हम लोग यहाँ से कैसे github में पुश करेंगे, कैसे हम लोग bitbucket में पुश करेंगे और कैसे इसको हम लोग जो अपना एक्चुअल जो server है जहाँ पे जहाँ पे हम लोग का कोड या फिर प्रोजेक्ट का फाइल जाएगा वो वहाँ पे कैसे जाएगा जाएगा ये सब हम लोग देखेंगे। तो हम लोग अगर अपना कुछ छोटा मोटा कुछ एक प्रोजेक्ट तो नहीं बनाएंगे, बस ऐसे ही कुछ एग्जाम्पल कुछ बनाएंगे। तो उसको हम लोग auto deploy करेंगे Git के मदद से। हम लोग कोई F T P, F T P या फिर दूसरा कुछ चीज़ भी कुछ यूज़ नहीं करेंगे। एफ टी पी के मदद से कमिट करके यहाँ पे अपना जो वेब server है, वेब server पर हम लोग इसको डिप्लॉय करेंगे। ओके, और इसकी मदद से अगर ऐसे करोगे तो फ्यूचर में आपको अपना प्रोजेक्ट का जो वर्जन है वो ट्रैक करने में बहुत आसानी से हो जाएगा। और सेम करेंगे हम लोग ये bitbucket और Git में भी। ओके, तो मैं आप लोगों को एक छोटा सा डेमो दिखा देता हूँ। ओके, सो, अब लोग थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि हम लोग आज क्या सीखने जा रहे हैं। ये एक्चुअली गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग सीख लो। आज के ज़माने में तो गिट मस्ट ही मस्ट है, मतलब नहीं तो कंपनी में घुसने नहीं देता, ऐसे ही सोच लो। तो सबको सीखना पड़ेगा, जो लोग जानते नहीं हैं, जो लोग जानते हो वो लोग बहुत अच्छा है, मतलब जानना चाहिए ही सबको। ओके, तो मैं आप लोगों को एक छोटा सा डेमो दिखा देता हूँ। हाँ, तो मान लो ये मेरा प्रोजेक्ट है, ये मेरा प्रोजेक्ट यहाँ पे रन कर रहा है, जो कि मैं ऑटो auto deploy किया हूँ अपना गिट की मदद से। और यहाँ पे देखो मेरा, एक मिनट, यहाँ पे देखो मेरा ये वेबसाइट रन कर रहा है, मैं सॉरी, यहाँ पे देखो github में मेरा उसका एक कॉपी भी है, मतलब जो मेरा रिमोट रेपो जिसको कहते हैं github की भाषा में। सो गिट का मतलब गिट का खुद, गिट का खुद का ये है github, जो एक रिमोट रेपो है। और सेम एक है चीज़, ये गिट का खुद का नहीं है, ये मतलब एटलेशियन करके कुछ एक नाम है, I don't know, ऐसे ही कुछ है, भूल गया नाम, जो भी है। तो ये bitbucket है, तो bitbucket में भी आप अपना गिट के जैसा प्रोजेक्ट का फाइल रख सकते हो। bitbucket और गिट में मेन फर्क जो होता है वो मैं कह देता हूँ कि bitbucket में आप अगर फ्री यूज़र हो तो आपका कोड सब लोग देख पाएगा, मतलब इसको प्राइवेट नहीं कर पाओगे। लेकिन सॉरी, ये ये आपकी github में ऐसा है, लेकिन bitbucket में bitbucket में आप अपना कोड प्राइवेट कर सकते हो। ओके, दोनों ही ये रिमोट रेपो है। जैसे आप अपना कंप्यूटर में अपना फाइल सेव कर सेव करके रखते हो, वैसे ही आप रिमोट रेपो में अपना फाइल यहाँ पे उठा के रख सकते हो, ठीक है। और bitbucket में भी सेम है। मोस्ट ऑफ द टाइम आप लोग bitbucket का ही इस्तेमाल ज़्यादा करोगे अपना लाइव जो क्लाइंट है, क्लाइंट का प्रोजेक्ट संभालने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली आप तो नहीं चाहोगे ना कि आपका जो जो कोड है वो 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 दूसरा कोई, आपका क्लाइंट का जो कोड है, क्लाइंट का server जो कोड है वो दूसरा कोई देख ले। सिक्योरिटी का भी इशू होता है, प्रिवेसी का इशू होता है, बहुत सारा कुछ चीज़ें हैं। तो मोस्ट ऑफ द टाइम हम लोग bitbucket यूज़ करेंगे और इस वीडियो में हम लोग दोनों ही सीखेंगे, बीट github और bitbucket दोनों ही सीखेंगे। ओके, और हम लोग सीखेंगे लाइव server में भी हम लोग कैसे कोड को auto deploy कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरा वेबसाइट है, ये मेरा लोकल पे है, आप देख सकते हो, ये मेरा प्रोजेक्ट है। ओके, अच्छा, तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि प्रोजेक्ट में कैसे चेंजेस हम लोग यहाँ से ट्रैक कर सकते हैं। तो मान लो मैं, ये मेरा वेबसाइट है, तो सिंपल एक वेबसाइट है, बस एक टेबल बना हुआ है। यहाँ पे हम लोग कोड कोड क्या लिख रहे हैं उसके बारे में तो नहीं जानेंगे, बस हम लोग ऐसे सिमुलेट करेंगे कि हम लोग ऐसे कोई प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं। यहाँ पे एक फाइल है, वहाँ पे 100 फाइल होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब समझ में समझ गया होगा, मतलब समझ रहे हो ना आइडिया क्या है। तो मैं एक चेंजेस कर रहा हूँ, ठीक है। मैं और एक यूज़र ऐड कर रहा हूँ, तो मैं इसको इसको कॉपी कर लेता हूँ, टीयर। ओके, तो यहाँ पे मैं यूज़र में चेंज एक यूज़र ऐड करता हूँ, मान लो कि अमित, और यहाँ पे इसका टाइटल लिख देता हूँ Sharma, Sharma age 28। Okay, इसको मैं सेव करता हूँ। अभी ये सेव हम लोग कर दिया, तो अब इसके बाद हम लोग को मतलब क्या करेंगे, उसको कमिट करेंगे। और ये मैं जो जो वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, कमिट, स्टेजिंग, बेजिंग, ये सबको लेकर अभी चिंता मत करो, ये सब तो मैं समझाऊंगा बाद में। मैं आपको बस दिखा रहा हूँ कि इसको मतलब ये जो गिट के थ्रू जो आप मैजिक करने मतलब करोगे वो मैं बस दिखा रहा हूँ। तो ये सब लोग को लेकर टेंशन मत लो, वो तो समझाएंगे ही, मैं इसीलिए तो हूँ। सो मैं यहाँ पे अपना Git बैश इनिशियलाइज करता हूँ। तो मैंने चेंजेस किया हूँ, तो इसके लिए मुझे ऐड करना पड़ेगा अपना चेंजेस सारी। तो git add, okay, then, uh, I have to commit it. So मुझे कमिट करना पड़ेगा। So git commit, uh, minus m, so, uh, लिखेंगे user Amit added, okay, then इसको कमिट कर लेता हूँ। कमिट हो गया। अभी ये जो चेंजेस मैंने किया हूँ यहाँ पे, आप अगर देखोगे मैंने लोकल पे कर दिया ना, हम्म, लेकिन ये चेंजेस मेरा भी यहाँ पे भी नहीं हुआ, यहाँ पे भी नहीं हुआ, यहाँ पे भी नहीं हुआ। यहाँ, यहाँ ये जो यूज़ कर रहे हैं दो गिट रेपो, यहाँ पे तो बस हम लोग फाइल को स्टोर करने के लिए है ना, कि मुश्किल से मुश्किल में मान लो कभी मान लो आपका लोकल डेवलपमेंट server या फिर लोकल कंप्यूटर आपका एक्सप्लोड कर गया, सो सिक्योरिटी के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको यहाँ पे सेव करके रखते हैं, ठीक है ना। मतलब कोई दूसरा जगह एक, एक मतलब बहुत ही अच्छा जगह है, ये कभी ख़त्म नहीं होगा, मतलब कोई नष्ट वष्ट नहीं हो जाएगा, इसीलिए हम लोग ना ये सब रिमोट रेपो का यूज़ करते हैं। ओके, वैसे बाय the way इसको आप दूसरे के साथ कंट्रीब्यूट भी कर सकते हो, वो एक अलग चीज़ है जब आप ओपन सोर्स प्रोजेक्ट करोगे तो। ओके, अच्छा खैर जो भी है, तो ये मैंने ऐड कर दिया। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो ऐड हो गया, तो अभी इसका ये जो चेंजेस है यहाँ, यहाँ पे रिफ्लेक्ट नहीं हुआ, हुआ है, तो इसके लिए क्या करेंगे हम लोग, इसको पुश करना पड़ेगा, ठीक है। तो Git पुश, और मैं अपना ये जो, ये जो रिमोट होस्ट है इसका नाम दिया हूँ प्रोडक्शन, ओके, तो इसलिए लिख रहा हूँ प्रोडक्शन, और उसके बाद मेरे ब्रांच का नाम मास्टर, ओके। तो ये मुझे अभी पासवर्ड देने को बोलेगा, सो मैं पासवर्ड मैं दूंगा।
ये देखो मैंने पासवर्ड दे दिया तो ये पुश भी कर दिया। अभी मैं इसको यहाँ पे देखता हूँ, ये यहाँ पे अमित यूज़र आ जाएगा। ये देखो आ गया ना। तो यहाँ पे क्या ऑटोमेटिकली कोड को अपडेट कर रहा है। और अभी तो फिलहाल मैं डिप्लॉय कर दिया हूँ, तो प्रोजेक्ट बनाते बनाते मतलब आगे वीडियो में आप लोग देख देख भी पाओगे कि आप कैसे ऑटोमेटिकली इसको डिप्लॉय कर सकते हो। अच्छा, अभी हम लोगों को इसका जो कॉपी है, इसका कॉपी तो हम लोगों को लेना लेके रखना होगा ना सिक्योरिटी के लिए। सो तो इसको हम लोग github में अभी पुश करेंगे, ठीक है। तो Git Git पुश, और मैं इस जो github रेपो है इसका मैंने रिमोट का नाम रख, रखा हूँ, github ही रखा हूँ, Git पुश github और मेरे ब्रांच का नाम मास्टर। ओके, सो ये थोड़ा टाइम लेता है पुश होने में, बस थोड़ा सा टाइम लेता है। ये देखो ये पुश तो हो गया। अच्छा, अभी हम लोग चेक करेंगे। देखो अभी ये एक कमिट है, अभी देखो दूसरा कमिट हम लोगों का जो नया कमिट है वो यहाँ पे दिखने लगेगा, यूज़र अमित एडिट। अभी अगर मैं चेक करूँगा इसको तो आप देखना, ये देखो यूज़र ऐड हो गया है ना। अभी कोई कोई बंदा जो जो हम लोग का स्टूडेंट वूडेंट लोग है या फिर जो कुछ फ्री में यूज़ कर रहा है, तो वो लोग तो ऑब्वियसली अपना प्रोजेक्ट जो है github में तो नहीं अपलोड करके रखेगा, तो वो लोग bitbucket का यूज़ करेगा। या फिर क्यों बेकार में क्यों पैसा क्यों खर्च करना जब आपका प्राइवेट फाइल github में फ्री में मिलता है। तो मैं github में भी कैसे करता हूँ वो मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। सो ये मान लो मेरा प्रोजेक्ट फाइल है, तो ये देखो, ये देखो, तो मैं यहाँ पे अभी github में, सॉरी ये bitbucket में मैं पुश करूँगा। तो उसके लिए ये मेरा रहा, तो यहाँ पे लिखूँगा Git पुश, इसका नाम दिया हूँ मैं bitbucket, bitbucket and then master. ये देखो ये पुश कर रहा है अभी, ये पुश हो गया है। अभी मैं इसको एक बार रिलोड करके देखूंगा।
देखा गाइज, अब लोगों का ये जो चेंजेस है वो यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट हो गया। ये देखो, मैं अगर चेक करके देखता हूँ फाइल, ये देखो आ गया ना ये चेंजेस। सो आप देख सकते हो कितना कितना आसान है और कैसे करते हो, लेकिन इसको अभी हम लोग करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं अभी। सॉरी, इसका डेमो मिला के और इसका यूज़ केस बताते बताते दस बारह मिनट तो हो ही गया है, लेकिन ये ये सब डेवऑप्स सीखने के लिए थोड़ा तो टाइम आपको देना ही होगा। ओके।